वीवर इस आदमी को सभी लोग नाकारा समझते थे, पर असलियत में वो एक बहुत ही पावरफुल डीमन हंटर होता है, जो कि खतरनाक डीमंस को अपनी पावर का यूज़ करके पकड़ता था। लेकिन अब उसके सामने ऐसे डीमंस आ गए थे ना, जो उस पर काफ़ी भारी पड़ रहे थे। तो क्या वो आदमी उन मिस्टीरियस डीमन को कैद कर पाएगा, जो कि काला जादू करना जानते थे? ये तो देख कर ही पता करना पड़ेगा। कहानी की शुरुआत में हमें ली नाम का आदमी दिखाया जाता है, जो कि एक बहुत ही फ़ेमस डीमन हंटर था, और वो अभी भी खतरनाक फ़िश डीमन को पकड़ रहा था। वो फ़िश डीमन तो दिखने में काफ़ी खतरनाक दिख रहा था। ली अपने कुछ दोस्तों के साथ उसे पकड़ने आया था, पर गलती से वो और उसके छोटे छोटे दोस्त पानी में गिरने लग जाते हैं। तभी एक डीमन जो कि ली का दोस्त था, वो उन्हें अपने बड़े से हाथों का यूज़ करके पकड़ लेता है। वो फ़िश डीमन तो उन सभी पर हमला करते ही जा रही थी। तभी ली अपने एक दोस्त ग्रीन डीमन को उस बड़ी सी मछली की तरफ़ फेंक देता है। उस ग्रीन डीमन ने तो मछली पर बहुत ही जहरीली गैस छोड़ दी थी, जिससे कि फ़िश डीमन एकदम से अनकॉन्शियस हो गई थी। तब जाकर ली अपना मैजिकल ब्रश निकालता है और ये तो एकदम शकलका बूम बूम जैसे पेंसिल लग रही थी। वो अपने ब्रश का यूज़ करके एक मैजिकल स्पेल पढ़ता है, जिससे कि वहाँ पर बहुत सारी जंजीरें आ जाती हैं और वो सीधा उस फ़िश डीमन की तरफ़ चले जाती है और उसे पूरी तरीके से जकड़ लेती है, जिससे कि वो फ़िश भाग न सके। और अब ली ने अपने ब्रश और मैजिकल बुक का यूज़ करके वहाँ पर एक ब्लैक पोर्टल बना दिया था, जिसमें कि वो सारे बुरे डीमंस को कैद करता था। तभी वो पोर्टल उस डीमन को अपने तरफ़ खींचने लगता है और वो बड़ा सा फ़िश डीमन उसके अंदर चला गया था। मतलब कि ली अपने मिशन में कामयाब हो गया था। तभी ये रिवील होता है कि ली कुछ बच्चों को कहानियाँ सुना रहा था। तब पता चलता है कि ये सब सिर्फ़ कहानियाँ थी, जो कि ली कुछ बच्चों को सुना रहा था। ली ने अब डीमंस को पकड़ना छोड़ दिया था और वो अपने सारे जर्नी के किस्से एक बुक में लिखता था, जिसे वो उन छोटे बच्चों को बेचने की कोशिश भी कर रहा था, पर वो बच्चे तो काफ़ी चालाक निकलते हैं और वो ली की बनाई गई बुक खरीदते ही नहीं। अब यहाँ दूसरी तरफ़ हमें कुछ लोकल पुलिस ऑफिसर दिखाए जाते हैं, जो कि एक ज्वेलरी की दुकान में चोरी की इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे। उनमें से एक ऑफिसर जिसका नाम फेट होता है, उसे चोर का एक बाल मिलता है और उसके अकॉर्डिंग चोर कोई इंसान नहीं था, ज़रूर वो कोई डीमन होगा। लेकिन फेट की ये बात उसके सीनियर ऑफिसर को पसंद नहीं आती और उसे लग रहा था कि फेट सिर्फ़ मज़ाक कर रहा है। वो सीनियर पुलिस वाला तो उन लोगों को ही अंदर कर देता है जिनके दुकान में चोरी हुई थी। जब वो ऑफिसर बाहर आता है, तब उसके साथ कुछ औरतों का ग्रुप मिलता है और वो ली के अगेंस्ट कंप्लेन करने आए थे, क्योंकि वो उनके बच्चों को गुमराह कर रहा था। तो वो पुलिस ऑफिसर फेट को उन औरतों के साथ भेज देता है इन्वेस्टिगेशन के लिए। फेट ली के घर पर पहुँच गया था, पर वो ये देखकर शौक हो जाता है कि जो ज्वेलरीज उस दुकान से चोरी हुए थे, वो बहुत सारे मुर्गियों के गले में थे। फेट उन सारे सबूतों को इकट्ठा करने लगता है, जिससे कि वो असली चोर का पता लगा सके। यहाँ पर वो सारी औरतें ली के पास आ गई थी और वो सब तो बिना टाइम वेस्ट किए ली पर भड़कने लग जाती हैं। लेकिन ली तो था चालाक, वो अपने एक फ्लावर डीमन का यूज़ करके उन सारे औरतों की मेमोरीज मिटा देता है, जिसकी वजह से वो अब सब कुछ भूल गई थी और इसका फ़ायदा उठाकर ली उन सभी को अपनी किताब बेच देता है और इससे काफ़ी पैसे कमाता है। फेट को तो कुछ भी समझ ही नहीं रहा था कि हो क्या रहा है, तब वो खुद ली के घर में चला जाता है। फेट ली से पूछता है कि ये सारी ज्वेलरीज उसके पास कहाँ से आई। दरअसल ये सारी ज्वेलरीज ली ने नहीं, बल्कि उसके एक बहुत ही पुराने स्टूडेंट ने चुराई थी। पर फेट को तो ये लग रहा था कि ली ही चोर है, इसीलिए वो ली को गिरफ़्तार कर लेता है। पर फेट को क्या पता था कि जिसे वो नॉर्मल आदमी समझ रहा है, बल्कि वो एक बहुत बड़ा डीमन हंटर था। ली अपनी चकमा देने की टेक्निक का यूज़ करके फेट को ही रस्सी में कैद कर देता है और अब उस ग्रीन डीमन ने फेट के ऊपर जहरीली गैस छोड़ दी थी, जिसे कि फेट सहन नहीं कर पाता और बेहोश हो जाता है। कुछ टाइम बाद जब फेट अपनी आँखें खोलता है तो वो अपने आप को आसमान में पाता है। दरअसल वहाँ पर ली होता है, जो कि अपने जादुई बोट पर था। वो फेट को उसी स्टूडेंट के पास लेकर जा रहा था, जिसने वो सारी ज्वेलरी चुराई थी। वो दोनों तो अब उस जगह पर आ गए थे, जहाँ पर वो चोर रहता था और वो चोर और कोई नहीं, बल्कि एक सुअर डीमन था, जो कि सारे चुराए गए ज्वेलरीज को लेकर जा रहा था। ली और फेट तो चोरों की तरह उसका पीछा करते रहते हैं और तब जाकर पता चलता है कि वो पिग डीमन एक डोंकी से शादी करना चाहता था, पर उस डोंकी के मालिक ने पिग डीमन से काफ़ी ज्वेलरीज मांगी थी, इसीलिए उसने ये चोरी की थी। पर तभी ली और फेट वहाँ पर आ जाते हैं और वो आदमी तो सारी ज्वेलरीज को लेकर भागने लगता है। वो पिग डीमन भी अपनी जान बचाकर वहाँ से भाग पाता, तभी ली अपने पावर का यूज़ करके उस पिग डीमन को एक छोटे से बॉटल के अंदर कैद कर देता है। दूसरी तरफ़ फेट उस आदमी का लगातार पीछा ही कर रहा था, पर लकीली वहाँ पर और भी पुलिस ऑफिसर्स थे जिन्होंने उस चोर को पकड़ लिया था। लेकिन अब फेट के सीनियर ऑफिसर ने उस चोर को पकड़ने का पूरा क्रेडिट खुद ही ले लिया था। और बुरी बात तो ये थी कि उसने फेट को जॉब से निकाल दिया था और अब फेट का दिमाग खराब हो जाता है और वो तेज़ी से चिल्लाने लगा था। तभी उसके ऊपर एक औरत ठंडा ठंडा पानी फेंक देती है, जिससे कि फेट का पूरा गुस्सा शांत हो गया था। अब हमें एक बहुत ही ब्यूटीफुल लड़की दिखाई जाती है, जो कि किसी बहुत ही फ़ेमस ब्यूटी पार्लर में आई थी। वो लड़की तो अंदर जाकर एक औरत से अपने जादू का यूज़ करके उसे और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल बनाने के लिए कहती है। इसके बाद वो अजीब सी दिखने वाली औरत उस लड़की पर अपना जादू करने लगती है, पर वो तो उस लड़की को ब्यूटीफुल नहीं कर रही थी, बल्कि उसे अपने काबू में कर रही थी। और अब वो लड़की एकदम से ज़ॉम्बी बन गई थी और बाहर आकर एक लकड़ी के डिब्बे में बैठ जाती है और वो डब्बा तो अचानक हवा में उड़ने लगा था। यहाँ पर ये रिवील होता है कि वो अजीब सी दिखने वाली औरत एक डीमन थी, जो कि किसी भी मिरर में ट्रेवल कर सकती थी। यहाँ पर वो लड़की जो बॉक्स के अंदर थी, वो उड़ते उड़ते एक जगह पर आ जाती है, पर तभी उस बॉक्स के चारों ओर पेपर के छोटे टुकड़े आ गए थे और वहाँ पर चार छोटे छोटे डीमंस थे जो उस बॉक्स को उड़ा रहे थे, वो दिखने लग जाते हैं। तभी वहाँ पर काय नाम का एक वॉरियर आता है, जो कि अपने पावर का यूज़ करके उन चारों डीमंस को वहाँ से भगा देता है। काय को तो पता चल गया था कि उस लड़की को किडनैप किया जा रहा है, पर तभी वहाँ रेड कलर के ड्रेस में एक और डीमन आ जाती है और वो उस लड़की के बॉडी से उसकी आत्मा एब्जॉर्ब करना चाहती थी ताकि वो अमर हो सके। हमें ये भी पता चलता है कि लिया और काय एक टाइम पर कपल हुआ करते थे। काय तो लिया को ये करने से मना करता रहता है और लिया से उस लड़की को छोड़ने के लिए कहता है। तब काय अपनी पावर्स का यूज़ करता है और बहुत सारे छोटे छोटे पेपर्स की मदद से लिया पर लगातार वार करना स्टार्ट कर देता है। लेकिन लिया भी कुछ कम नहीं थी, वो भी काय को पूरा टक्कर दे रही थी और उस पर लगातार पलटवार कर रही थी। पर अब काय अपनी फुल पावर का यूज़ करता है और लिया को एक बहुत बड़े पेपर के बॉल में फंसा देता है, जिससे कि लिया एक जगह पर रुक गई थी। काय लिया के बॉडी से उसके डीमन की आत्मा निकालना चाहता था, पर जैसे ही वो उसे निकाल पाता, लिया काय को मार देती है और दूर ढकेल देती है और लिया सही मौका देखकर उस लड़की को वहाँ से लेकर भाग गई थी। पर काय तो अब इसमें कुछ भी नहीं कर सकता था। अब लिया अपने घर पर आ जाती है, जहाँ पर उसकी बहन थी और वो और कोई नहीं, बल्कि वो मिरर डीमन थी, जिसने कि उस लड़की को अपने काबू में किया था। मतलब कि वो दोनों बहनें लोगों को पकड़ती थी और अपनी उम्र बढ़ाने के लिए उन सभी की आत्मा एब्जॉर्ब कर लेती थी। पर लिया को देखकर लग रहा था कि उसे ये सब में कुछ इंटरेस्ट था ही नहीं। उसे तो सिर्फ़ काय की फ़िक्र थी, क्योंकि वो काय से प्यार जो करती थी। अब यहाँ पर ली दिखाया जाता है, जो कि उस पिग डीमन को एकदम पोकेमोन के तरीके से निकालता है और उसे अपने घर का काम करने के लिए भेज देता है। पर तभी अचानक ली के घर में फेट आ गया था, जिसे कि उसके सीनियर पुलिस ऑफिसर ने निकाल दिया था। और अब फेट ली से रिक्वेस्ट करता है कि वो उसे अपना स्टूडेंट बना ले। ली मान तो जाता है, पर फेट से ना चाहते हुए भी ली के घर के सामान टूटने लग जाते हैं। इसी बात से ली काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गया था, पर काफ़ी रिक्वेस्ट करने के बाद वो फेट को अपना स्टूडेंट बना लेता है। अगले दिन जब सुबह होती है तो फेट ली को इम्प्रेस करने के लिए डिलीशियस चिकन बनाता है, जिसे खाकर तो ली काफ़ी ज़्यादा खुश हो गया था। पर जब ये बात उसे पता चलती है कि वो चिकन जो वो खा रहा था, वो उसके पाले गए पेट थे, ये जानकर ली को काफ़ी दुख होता है और वो तो अपने इस पाप के लिए माफ़ी भी माँगता है। पर तभी वहाँ एक ब्लू डीमन आ गया था, जो ली को एक लड़की के गायब होने की खबर देता है। तो अब देर किस बात की थी? ली और फेट अपना इन्वेस्टिगेशन करने के लिए निकल पड़ते हैं और वो उसी जगह पर आ गए थे जहाँ पर उस लड़की को लास्ट टाइम देखा गया था। उस दुकान की जाँच पड़ताल करने के बाद पिग डीमन को उस लड़की का छोटा सा कपड़ा मिलता है। तब फ्लावर डीमन अपनी पावर का यूज़ करती है और उस कपड़े की मदद से वो उस लड़की की सारी यादें दिखाने लगती हैं, जिसमें कि उन लोगों को ये पता चलता है कि उस लड़की को मिरर डीमन ने किडनैप किया था और अब वो लड़की उनके कैद में थी। यहाँ पर वो मिरर डीमन एक रेस्टोरेंट में आ जाती है, जहाँ पर काय भी बैठकर खाना खा रहा था। लेकिन काय को इस बात का अंदाज़ा हो गया था कि उसके आसपास ज़रूर कोई डीमन है और तभी काय मिरर डीमन का पीछा करने लग जाता है। तभी काय के सामने वो मिरर डीमन आ गई थी और वो काय को उसकी बहन लिया से दूर रहने के लिए कहती है। पर काय हर उस डीमन के अगेंस्ट था जो इंसानों की आत्मा एब्जॉर्ब करते थे। और ये सब सुनकर मिरर डीमन गुस्सा हो जाती है और बहुत सारे मिरर्स का यूज़ करके उस पर वार करने लग जाती है। वो तो एक मिरर में हाथ डालकर दूसरे मिरर से काय पर हमला कर रही थी। काय तो मिरर डीमन से लड़ ही नहीं पा रहा था, क्योंकि वो लगातार एक मिरर से दूसरे मिरर में टेलीपोर्ट हो रही थी और अब उसने काय को एकदम से पकड़ लिया था। पर लकीली वहाँ पर ली अपने दोस्तों के साथ आ जाता है। पर वो जैसे ही उस मिरर डीमन को पकड़ने के लिए स्पेल पड़ता है, तभी वो मिरर डीमन वहाँ से भाग जाती है। काय उस लड़ाई में काफ़ी घायल हो चुका था तो ली का एक डीमन दोस्त काय को उठाकर एक सेफ़ जगह पर लेकर चला जाता है। पर अब तो मिरर डीमन ने ली पर भी हमला करना स्टार्ट कर दिया था। उसने तो ली के बॉडी के ऊपर वाला हिस्सा मिरर की दुनिया में भेज दिया था और अब वहाँ पर सिर्फ़ ली के पैर बचे थे। लेकिन तभी भी ली मिरर डीमन का पीछा करते रहता है और वो उससे कैसे भी बचते हुए अपनी कटी हुई बॉडी के साथ जुड़ जाता है।
अब ली उस मिरर डीमन के ऊपर अपना मैजिकल स्पेल पढ़ता है और बहुत सारी पावरफुल जंजीर उसके ऊपर फेंक देता है, जिसका यूज़ करके ली ने उस मिरर डीमन को अपने बुक में कैद कर लिया था। और अब वो सब ली के घर पर आ जाते हैं। वहाँ पर फेट ने पता लगा लिया था कि वो डीमन जो लड़की को किडनैप करते थे, आखिर वो कहाँ पर है। तब ली वहाँ पर जाके इन्वेस्टिगेशन करने की तैयारी करने लग जाता है। काय भी ली से रिक्वेस्ट करता है कि वो भी इस मिशन में उन लोगों के साथ शामिल होना चाहता है। ली ने इसकी परमिशन दे दी थी और अब वो सब उसी जगह पर पहुँच गए थे जहाँ पर लिया और उसकी बहन रहती थी। वहाँ पहुँचने के बाद काय लिया को समझाता है कि वो अपनी डीमन की आत्मा उसे दे दे ताकि लिया की जान बच सके। पर लिया इतनी आसानी से हार नहीं मानने वाली थी। उसे तो अब ये भी पता चल गया था कि ली ने उसकी बहन को कैद कर लिया है, इसीलिए अब लिया उन सभी पर हमला करना स्टार्ट कर देती है। उसने तो फेट को एकदम से जकड़ लिया था और अपने से दूर फेंक दिया था। ली के सभी दोस्त लिया को रोकने की कोशिश करते हैं, पर वो लिया के पावर के सामने टिक ही नहीं पा रहे थे और लिया उन सभी को एक ही बार में नॉकआउट कर दे रही थी। उसने तो ली को भी पकड़ लिया था और उसका गला दबाना स्टार्ट कर दिया था, पर ली कैसे भी करके अपनी जादुई ब्रश का यूज़ करता है और स्पेल लिखना स्टार्ट कर देता है। काय जब ये देखता है तो वो ली को तुरंत रोकने चला आता है, क्योंकि वो नहीं चाहता था कि लिया को कोई भी चोट पहुँचे। इसी वजह से ली का स्पेल टूट जाता है और लिया तो वहाँ से अपनी जान बचाकर भाग गई थी। काय ली से माफ़ी माँगता है क्योंकि वो लिया से प्यार करता था और उसे जरा भी चोट पहुँचे ये काय को मंजूर नहीं था। पर अब ली को कैसे भी करके लिया को पकड़ना था बिना उसकी जान लिए। तभी ली एक प्लान बनाता है और वो अपना भेष बदलकर एक गाँव में चले गया था, जहाँ पर बहुत ही बड़ा फेस्टिवल चालू होता है। ली को पता था कि इतनी फाइट करने के बाद लिया काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो चुकी होगी और वो यहाँ पर लोगों की आत्मा एब्जॉर्ब करने ज़रूर आएगी और तब वो दोनों लिया को पकड़ सकते हैं। तभी कुछ टाइम बाद लिया वहाँ पर आ गई थी और वो कुछ लड़कियों की आत्मा एब्जॉर्ब करना स्टार्ट कर देती है, लेकिन उसे इस बात का अंदाज़ा हो गया था कि ली भी वहाँ पर है और वो उसे पकड़ने आया था। फिर तो लिया को देखकर तेज़ी से चिल्लाने लगता है और सारे लोग वहाँ से डर कर भागने लग जाते हैं। और अब लिया खुद को बचाने के लिए अपनी फुल पावर का यूज़ करती है और वो तो एक बहुत ही खतरनाक सांप में कन्वर्ट हो गई थी, जो वहाँ के सारी जगहों को तबाह कर रही थी। और अब वो सीधा ली और फेट पर वार करने चले जाती है। ली अपने मैजिकल स्पेल्स का यूज़ करता है और एक पावरफुल शील्ड बना लेता है, जिससे कि वो बड़ा सा सांप उस पर अटैक कर ही नहीं पा रहा था। लेकिन ये ज़्यादा देर तक नहीं चलने वाला था। तब जाकर ली डिसाइड करता है कि वो लिया को कैद कर देगा। इसीलिए अब वो अपना दूसरा स्पेल पढ़ने लगता है और लिया के ऊपर बहुत सारे जंजीरों से वार कर देता है, जिससे कि लिया अब कहीं भी भाग नहीं सकती थी और अब उसकी पूरी पावर्स खत्म हो गई थी, जिससे कि वो वापस अपने ह्यूमन फॉर्म में आ जाती है और ली ने लिया को अपने बुक के अंदर कैद कर दिया था, जिससे कि वो वापस बाहर निकलकर तबाही न कर सके। लड़ाई खत्म होने के बाद जब काय वहाँ पर आता है, तब वो ली से लिया के बारे में पूछता रहता है। ली के बताने पर काय को ये पता चलता है कि लिया को उसने हमेशा के लिए कैद कर दिया था, ताकि वो किसी और की आत्मा एब्जॉर्ब न कर सके। काय तो ये सुनकर काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हो गया था पर ली ने फ्लावर डीमन का यूज़ करके काय की सारी यादें जिसमें लिया थी, वो मिटा दी थी। और अब काय को लिया के बारे में कुछ भी नहीं पता था। गाँव वाले तो फेट और ली से काफ़ी ज़्यादा खुश हो गए थे, क्योंकि उन दोनों ने मिलकर सभी डीमंस को कैद कर दिया था और अब उनका गाँव पूरी तरीके से सेफ़ था। इसीलिए उन लोगों ने फेट और ली के लिए एक पार्टी रखी थी। यहाँ दूसरी तरफ़ फ्लावर डीमन को काय पर काफ़ी तरस आ रहा था और तभी वो काय की सारी मेमोरीज लौटा देती है। काय को अब सब कुछ याद आ गया था कि वो और लिया एक दूसरे से काफ़ी ज़्यादा प्यार करते थे और ये भी कि ली ने लिया को कैद कर दिया था। जब ली पार्टी करके अपने घर पर आता है, तब काय भी वहाँ पर आ गया था, लेकिन वो इस बार काफ़ी ज़्यादा गुस्से में था। वो ली पर अपनी पावर का यूज़ करके लगातार वार करते रहता है और उसे एक जगह पर रोक देता है। वो ली का मैजिकल ब्रश उठा लेता है और उस बुक के अंदर चला जाता है जिसके अंदर लिया कैद थी। काय तो अब एक अलग ही दुनिया में आ गया था और तभी वो बहुत सारे कैदियों को देखता है जिससे कि ली ने पकड़े थे। वो लिया को यहाँ से वहाँ ढूँढने लगता है और कुछ टाइम बाद उसे लिया मिल भी गई थी, लेकिन लिया को बुरी तरीके से टॉर्चर किया जा रहा था क्योंकि उसके पास इविल की स्पिरिचुअल एनर्जी थी। काय लिया से मिलकर काफ़ी ज़्यादा खुश होता है और वो तो उसे अपने गले लगा लेता है। काय लिया को कैसे भी करके बचाना चाहता था, इसीलिए वो उसके बॉडी से इविल की स्पिरिचुअल एनर्जी निकालता है और अपने बॉडी में ट्रांसफ़र कर लेता है, जिससे कि अब वो वहाँ का कैदी बन गया था और एक जंजीर उसे पकड़कर अपनी तरफ़ खींचने लगती है। पर काय के पास ली का मैजिकल ब्रश था, जिसकी मदद से वो उस जंजीर से आज़ाद हो जाता है और अब वो उस पावरफुल ब्रश का यूज़ खुद को बचाने के लिए करता रहता है। काय ने तो वहाँ की सभी जगह को डिस्ट्रॉय करना स्टार्ट कर दिया था, जिससे कि वहाँ पर कैद हुए डीमंस आज़ाद होना स्टार्ट हो जाते हैं। वहाँ असली दुनिया में फेट आ गया था और वो ली को वहाँ से आज़ाद करता है। इसके बाद ली अपने साथियों के साथ उसी बुक के अंदर आ गया था, जिसमें कि काय लिया को बचाने के लिए अंदर घुसा था। ली देखता है कि वहाँ के सारे डीमंस जो उसने अपने पूरी लाइफ में कैद किए थे, वो आज़ाद हो चुके थे और काय अब एकदम से इविल में कन्वर्ट हो गया था, क्योंकि उसके बॉडी में इविल की आत्मा थी। काय के पास इतनी सारी पावर्स आ गई थी ना कि वो उसका यूज़ करके अपने आप को एक सांप में कन्वर्ट कर लेता है और अब वो ली और बाकी सभी पर हमला करने चला गया था। ली का एक फ्रेंड जो कि एक ट्री डीमन होता है, उसने ली और बाकी सभी को गिरने से बचा लिया था और अब वो उस सांप से बचते हुए आगे बढ़ता रहता है। वो डीमन तो उस सांप को एक ट्रिक की मदद से मारने में कामयाब हो जाता है। वहीं दूसरी तरफ़ ग्रीन डीमन ने भी फ्लावर डीमन के साथ मिलकर उस सांप को पूरी तरीके से जला दिया था। लेकिन ये तो शुरुआत थी। काय अब अपनी दुगनी पावर यूज़ करता है और एक बहुत बड़े क्रिएचर में कन्वर्ट हो जाता है, जो कि ली और बाकी सभी का पीछा करने लगा था। काफ़ी देर तक चूहा बिल्ली का खेल खेलने के बाद वो सारे लोग एक जगह पर आ जाते हैं और ली कैसे भी करके अपना जादुई पेंट ब्रश लेने की कोशिश करता है, पर काय इतनी आसानी से हार नहीं मानने वाला था। वो ली के ऊपर काफ़ी ज़्यादा भारी पड़ता है और उसे मार कर दूर ढकेल देता है। तभी वहाँ लिया आ गई थी और वो काय को इस हालत में देखकर काफ़ी दुखी होती है, क्योंकि उसकी ही वजह से काय की ये हालत हुई थी। लिया काय को शांत हो जाने के लिए कहती है, जिससे कि काय एकदम रुक गया था। और तब लिया अपने कर्मों का पश्चाताप करने के लिए नर्क के दरवाजे की तरफ़ जाने लगती है। काय समझ गया था कि लिया नर्क में जा रही है तो वो उसका लगातार पीछा करने लगता है। लिया नर्क के दरवाजे के अंदर पहुँच गई थी, पर जब काय भी उसके अंदर जाने की कोशिश करता है तो वो तो चला जाता है, पर ली का वो जादुई ब्रश अंदर नहीं जा पाता, क्योंकि उसके अंदर कोई जान नहीं थी ना।
तो वो नर्क के दरवाजे के अंदर नहीं घुस सकता था। तो काई डिसाइड करता है कि वो अपने लवर के साथ ही जाएगा, इसीलिए वो ली की वो छड़ी छोड़ देता है और लिया के साथ नर्क में चला जाता है। वो दोनों तो एक दूसरे से उतना ही प्यार करते हैं जितना कि पहले किया करते थे, और अब वो दोनों हमेशा हमेशा के लिए नर्क के अंदर कैद हो जाते हैं। ली और फेट भी वहां पर पहुंच गए थे और वो ये सब देखकर काफी दुखी हो जाते हैं। ये सब होने के बाद ली उन दोनों की लव स्टोरी पर एक बुक लिखता है, जिसमें कि काय और लिया की लव स्टोरी थी कि कैसे वो एक साथ मिले और एक ही साथ खत्म हो गए, और इसी के साथ हमारी स्टोरी की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। सो व्यूअर्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी प्लीज कमेंट सेक्शन में बता दो, और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा होगा ना तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि इससे मुझे काफी ज्यादा मोटिवेशन मिलेगा आपके लिए नई नई मूवीज ढूंढ के लाने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सी या।